सम्मेलन को सम्मोधित करने के लिए शेपाल सिंग यादव और मुलाइम सिंग यादव दौनवही मन्ज से मौजूद थे उन्होंने लाखों की भीड देखकर गदगद हुए और लोगों का धन्यवाद दिया नेता जी ने जहां मन्ज से केंडर सरकार को कोसा मोधी को जूटे वादे करने के लिए परदेश और देश में लोगों को परशान करने के लिए जिम्मेदार ठहराया वही नोटबंदी के फैसले के बाद से 105 मौतों का जिम्मेदार भी प्रदान मंतरी को ठहराया वही प्रदेश सरकार के मुख्यमंत्री अतलेश यादव ने आज नोट बंदी के दुरान हुई मौतों के लिए 2-2 लाख रुपए का मौपज़ा देकर मरम लगाने की काम किया है अब देखना यह होगा कि 2017 में किस तरह से समाजवादी पार्टी अपनी सरकार बनाती है बरेली में सजाओ हुआ मन्च मौलाइम सिंह यादव के जाने के बाद उखाड़ा जा रहा है यह तमाम तईयारिया थी जो समाजवादी पार्टी की रैली से पूर्व की गए थी मन्ज से शिपाल सिंह यादव और मुलाहिम सिंह यादव कि शासत गायती प्रजापती ने भी मन्ज को संबोधित किया और जन्ता से प्रदेश सरकार दुबारा सरकार बनानी का अववान किया बलान मंत्री नरेण मोजी को मुलाइम से जूटा करार दिया है और उनकी लोट बंदी के फैसले के दौरान 105 मौतों का जिम्मेदारों के खराया है नेता जी ने बंच सही परदे सरकार के सरानीय कारियों की भी सराना आगी और कहा कि अखलेश ने जनता से वादे किये थे उन्हें समाजवादी पार्टी की सरकार ने पूरा किया है समाजवादी की पार्टी की कथनी और करनी में कोई फर्क नहीं होता समाजवादी पार्टी है समाजवादी पार्टी का कारिकरता जो कहता है उसे करके दिखाता है अब जनता से वादा चाहा रहे हैं जनता से मांग कर रहे हैं कि 2017 में विधान समा में तमाम उनके विधायक और प्रत्याशी को चुनकर बेजे जिससे की प्रदेश में समाजबादी पार्टी की सरकार दुबारा से बन सके। जिससे की प्रदेशन देश शुपाल सिंग यादो ने कहा है की मुख्मंत्री अखलेश यादो से सिर्फ राय ली जाएगी फैसला उनका होगा। मुख्मंत्री अखलेश यादो पिकट नहीं बाटेंगे सिर्फ सुझाओ देंगे। यह कहना है समाजबादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और चाचा शुपाल सिंग यादो का। बरेलीक रैली का जाजा लेने पहुचे शुपाल यादो ये बयान देकर पिछले दिनों से शान्त समाजबादी पार्टी में एक नई हलचल शुरू कर दी है जिसके अलग-अलग सियासी माने निकाले जाय रहे हैं। उधर पिछले दिनों इटावा पहुचे एक नीजी कारिक्रम में पार्टी के राश्ट्री महासचीव और राज्य सबासे सांसद राम गोपाल यादों ने साफ तोर से कहा था कि चुकी में पार्टी का जनरल सेकेटरी हूँ ऐसे में पार्टी में टिकट बटवारे का अंत चले और तेज हो सकती हैं ही एक पूर्व MLC भी मौजुद रहे भारती जन्ता पार्टी के पिछला वक्स सम्मेलन में मुहम्दाबाद और सदर विहां सभा के कारकरता और पदाधिकारी सम्मिल्ट हुई काईकरम के माध्यम से बताये गया कि जब तक उत्तर प्रदेस में भारती जन्ता पार्टी के सरकार नहीं बनेगी तब तक पिछले वर्ग के लोगों को उनका अधिकार नहीं मिलेगा वर्तमान और पिछली सरकारों ने मिलकर प्रदेस को लूटने का काम किया है और पुर्य प्रदेस में गुंडा राज और भष्टाचार बढ़ा है मोदी दोरा केगे विकासकारियों और योजनाओं से सभी लोग खुस हैं और 2017 के चुनाओं में भारती जन्ता पार्टी के सरकार बनने से कोई नहीं रोक सकता है भारती जन्ता पार्टी के इस पिछरा वक्स सम्मेलन के माधन से आज मजु सदर विधान सभा से से भारती जन्ता पार्टी ने 2017 का विधान सभा क्यूनाओं का विगुल फुक दिया है ऐसे में बहुत सारे ऐसे भी लोग यहां उपस्ती थे जो मोग सदर सीट और मुहम्दाबाद सदर सीट से अपने टिकट की दाविदारी पेस करने के लिए भारी संक्या में समर्तिकों के साथ उम्रे हैं लोगों को बताया गया है कि मोधी ने किस प्रकार से विकासकारियों को अंजाम दिया है और आगे भी जनता मोधी के विकासकारियों से प्रभावित होकर 2017 की विधान सवाशुराओं में भारती जनता पार्टी की सरकार बनाएगी सरकार राजामे जल्ड चार हजार से भी अधिकहुटि के निक्ति करने जा रही है सरकार के मुख्या हरी छावप एस बाद का अईलान कर लिया है कि जल्ड से जल्ड चार हजार अधिकहुटि की निल्फिकीजाएगी हॉम गार्ड को लेगर मुख्यमंतिय हरी स्वावत ने साप किया है कि हॉम गार्ड ने एक महतवपूर घुमिका उत्राखन में निवाई है कम पैसे और कम संसादरों में उन्होंने महतवपूर समय में सरकार और राज्य का साथ दिया है ऐसे में उनकी मांग जाइज है साथ ये मुक्यमंतिय हरीस रावात और विवागिया मंत्री पिर्टम सिंग ने ये भी कहा है कि जो होमगार्स और उनके मिर्तक आस्रितों को भी अब सेवा में लिया जाएगा कि सरकार उनकी वेतन विशंगति के मांग को भी जल दूर करेगी और राज्य में चार हज़ार ने पत्सिर्जित के जाएंगे कई पैसे नहीं कई एटियों में ताले लगने होने के कारण लोगों को काफी दिकतों का सामना करना पड़ रहा है कैस्न के लाले और एटियों परताले नोडवन्दी के बाद से गाउं का यही सच है पैसे ना होने से कई जगों की सखाएं देर से खुल रही है अक्रोसित लोगों को सांथ कराने के लिए कई जगों पर पुलिस को दखल देना पड़ रहा है कुछ जगों पर तो पैसे ना मिलने से नराज लोगों ने सड़क भी जान किया तीन दिन में दो दिन बैंक बंद रहने के नाते अधिकर एटियम सफेद हाती बन रहे है एक आज में पैसा था तो वहीं लंबी लाइन थी गौ में यूभी नगदी का संकट बना हुआ है फसल सीजन में किसानों को खाद बीच के लिए सुराथ एक नगदी की ज़रुत होती है इस पैसे से कब लोगों को निजात मिलेगा ये तो आब आने वाला वक्त ही बताएगा उत्तर प्रदेश में महिलाओं के प्रती अपराद थमने का नाम नहीं ले रहे है आज बदाईं जिले में ही बलातकार के तीन मामले सामने आए है थाना जरीफ नगर में एक मामला सामने आया है और थाना उगहती छेतर में महिलाओं के साथ दो सामुहिक बलादकार के मामले सामने आए हैं बदाई जिले में आज तीन रेप की घटनाएं सामने आई हैं थाना जरीफ नगर छेतर में जहां एक उबती के साथ बलादकार की घटना सामने आई बहीं थाना उगयती में दो अलग अलग घटनाएं सामने आई हैं जिसमें एक महिला ने अपने जेट के साथ कई लोगों पर बलातकार का आरोप लगाया है बहीं दूसरी घटना में एक उबती ने आरोप लगाया है कि उससे घर से अफरत करके कुछ लोग बाहर ले गए और उसके साथ दुराचार किया पुलिस ने इन तीनों मामलों में मुकदमा दर्श कर लिया है यहां यह बता दें कि थाना जरीफ नगर में जो घटना हुई है उसमें पुलिस ने तीन सो चेटर का मुकदमा दर्श किया है तो इस तीसरे मामले में भी मुकदमा में धारा परवर्तित करके 373 की धारा जोड़ती जाएगी उत्तर प्रदेश सरकार का दावा है कि उसके शासंकाल में महिलाओं के प्रद्यापरादों की संख्या में कमी आई है लेकिन इस तरह की जो घटनाए सामने आ रही है उससे तो सरकार के दावे खोकले ही लगते है अब देखना ये है कि महिलाओं के पर साथ हो रहा है इस तरह के अत्याचारों का कब रोक लग पाती है ताजनगरी आगरा में लव सेक्स और धोका का मामला सामने आया है यहां एक दरों का फुत्र ने पहले एक युप्ति को अपने प्रेम के जाल में पसाया और उसके बाद कई साल तक उसके साथ साधी का जासा देख कर दुसकर्म करता रहा इतना ही नहीं इस दौरान उसने युप्ति की असले खिल्पिंग भी तयार कर ली थी दरसल मामला है थाना जग्रीस पुरा इलाके के अबत पुरी छेत्र का मोना कालपिन नाम के मताबिक उसकी मुलाकात आठ साल पहले पड़ोसी प्रमोद से हुई जो उसके साथ उसके कॉलेज में पड़ता था प्रमोद के पिता आगरा मही पुलिस में तैना से हैं प्रमोद ने पहले मोना से दोस्ती की बात की और उसके बात अपनी दोस्ती को प्यार में बदल दिया इतना ही नहीं प्यार के जहांसे में लेकर उसका साधी का दवाब बनाया तो प्रुमोद ने उसे उसी के असली वीडियो दिखाई जो प्रुमोद के द्वारा बनाई गई थी उसे सारवजे ने करने की दमकी दी और साधी करने से इंकार कर दिया फिरमोट ने अपने पिता के फुलिस में होने की दमकी भी दी फिरमोट इसी 12 दिसंबर को कई और साधी करने जा रहा था जब मोना को इस बारे में पता चला तो उसने आगरा के एक समास सेवी मेला की सरन ल करने को लेकर जब युगती को पता चला तो युगती ने अब पुलिस की सरण लिये और आरोपी युबक के खिलाब अब पुलिस में मुकदमा दर्ज करा दिया है यूपी में एक और संसनी खेस बारदात मत्वा जंक्चन पर रेल कर्मचारी की हत्या अग्यात लोगों ने की इड से कुचल कर हत्या मुकदमा पहुचे परवारवालों का कहना है कि विष्नु की उसके साफ्वाल वालों से काफी समय से विबाद चल रहा है और सस्वाल बालों ने उसको जान से मानने की धमकी दीती और आज उसकी हत्य हो गई हिलाल पुलिस ने सबका पंचनाव भर पोस्माटम के लिए भीज़ दिया है और जाच में जुट गई है दोई जिले के मजला थना इलाके में बड़ा मामला सामने आए जिसमें तबंगो का कहर देखने को मिला है एक परिवार पर जमीनी विबात को लेकर कुछ तबंगो ने सरयाम उनकी पिटाई कर उनको मकान को आग के हवाले किया हुआ है दौलत पुर गाउं में उस वक्त हरकंप मच गया जब कुछ तबंगो ने गरीब परिवार को घर में घुस करके शरयाम उनकी पिटाई की वा उनके मकान को भी आग के हवाले कर दिया ये कहर किसी तालीबानी सादा से कम न था उन लोगों ने एक व्रद पितावा उसके पुत्रवा उसकी पत्नी को पीट पीट कर उनके हाथ पैर तोड़ वो चिलाते रहे तरकते रहे लोग तमाशबीन बने देखते रहे किसी ने भी उन लोगों दबंगों के खिलाब आवाज उठाने की जहमत न उठाई ये मामला हर्दोई जिले के मजला थाना इलाके के दौलत पुरगाओं का है जहां एक परिवार जमीनी विवात के लिए पीटा गया और इस कदर पीटा गया जिसमें उनके हाथ पैर भी त इसए और है धालेथ चल्क प्राहिट रहें गया देखना एलेकना पर प्लिस और जारिन आवें गुलेवागों ताबल तोल डंडों से मारना पीटना शुरू कर देते माल लूटते और निकल जाते आखिरकार पुलिस ने इन्हें ग्रफतार करने में कामियाबी हादि पुलिस का दाबा है कि ये लोग गेंग बना कर जगए बदल बदल कर लूट और डकैती की वारदातों अंजाम देते हैं पुलिस की माने तो ये गेंग लूट करने वाली जगए की रेकी एक दिन पहले कर लेते हैं और देर राथ सब एक जुटो कर टारगेट पर हमला कर देते हैं पुलिसिया पुष्टांच में पकड़े गए बदमाशों ने कन्नोच, कानपुर, साइथ कई दिलों और दूसरे प्रदोशों में वारदात करने की बात खुबूली है पुलिस का दावा है कि लूटे गए लगबग 4 लाग के जेबराथ बदमाशों के खबदे से बरामद हुएं जबकि कन्नोच की टकैटी में 10 लाग रुपे से जेबर लूटे गए थे पुलिस ने बदमाशों ने कन्नोच और कानपुर में 2-6 नॉमबर के 27 दकैटी की वारदातों को अंजाम दिया है दकैटी की बड़ी वारदातों को संग्यान लेते हुए कानपुर के आईजी और डी आईजी ने खुद मोखे का मौइना किया था जिसके बाद कन्नोच के पुलिस अदिच्छक ने एडिशनल एफ़ी की अगवाई में तीन स्पेशल टीमों को टकैटों गरफतारी के लिए लगाया था पुलिस भ調 ही दस अपगरफतार करने के बाद अपनी पीट सब्ता पा रही हो लेकिन गिरो के सरगना और चार अपगरफतारी ये बताने के लिए कापी है कि पुलिस का सरदर्द अभी खत्म नहीं हुआ है लखीमपूर खीरी के थाना मैगल गंज की फट्टे पूर चोकी के सिपाई की करतूत ने एक बार फिर लखीमपूर खीरी की खाके को सवालों के घेरे में खड़ा किया है जहां आरोप है कि पस वद अधनियम के दो नामजद आरियूपियों की ग्रिप्तारी को ना लेकर जब गामिरों उनसे पात करने गए तो गामोरों के साथ प्रतुसुलूकी की गई और उन्हें टरा फट्टा कर भगा दिया गया पूरा गटना क्रम है लखीन पूरी खिरी के मैगल गंथाना के फट्टेपो चोकी का जहां चोकी के अंतरगत आने वाले गाउं आश्चिक नगर में कुद दिन पूरे गवकसी की घटना हुई थी जिसको लेकर किशान उनिन के पदाजकारी और ग्रामिरों ने एक पातना पतन दिया था उच्दकारियों के हद्टा छेप के बाद दो लोगों पर नाम देन मुकर्मा तो पंजी कत किया गया लेकिन पंदा दिन भी जाने के बाद दिफ्ताई नहीं की गई और इस बाबत जब गामिरों ने पुलिस वालों से बात करनी चाही तो चोकी के सिपाही के पता अधिकारियों और गामिरों ने हजारों के संखा में चोकी का घराव किया जहां पुलिस पिसासन मुर्दाबाद के नारे भी लगाये गए और साथ ने उन दोनों विप्तियों की जल्दे गिर्टाई नकमने पर बड़े अंदोलिन की चेतावनी दी गई और साथ में य वाली बात यह है कि जहां किशान यूनिन के पता अधिकारी और गामिरों ने बसलूकी के निलंबन के लिए और ग्रिपतारी के लिए धरना रखा था वही पुलिस द्वारा वननिस नामजद और एक से पचास अग्याद लोगों पर गयर कानूनी रूपतित चोकी के घराव को लेकर मुकत्बा पंजीकत कर दिया गया है लेकिन आरोपी सिपाई पर अभी तक कोई कारवाई नहीं की गई है प्रताब गड़ ने इस रुचित हैं जिले का लाजिकारी आए दी निहाद क्यों लोगों कर मिलती है जान से मानने की धंकी ताज़ा मौमलार प्रताब करके जिला विद्यालनी रिचक डाक्टर ब्रिजेश में इसको आग्या सक्ष ने फोन पर जान से मानने की धंकी दिया सक्ष ने फोन पर बताया कि ये जिवान नेता और मंतियों बात नहीं मनती हैं मानते हैं तो उन्हें और उनके पूरे परिवार को इसका अंजाम भूगतना होगा करतारी नहीं हो सकी सुत्रों की मानने तो पूरा मामरा सत्तापत से जुड़ा होने के करण ही पुलिस सिर्फ खाना पूर्टी कर रही हुआ ही धंकी बाद जिला विद्यालनी रिचक ने आज अपना मोबाइल पूरे दिन बंद रखा प्रतार बढ़के जिला विद्यालनी पूर्टी को दिये जाने का कोई पहला मामरा नहीं है इससे पहले यहां पे सियो जी अलहक की हत्या और अलिय इसक्टर के हत्या आज भी लोगों के जहन में जिंदा है बावजुद इसके प्रसासन कोई ठोस कदम नहीं उठाता यहां पर भी डियम ने आला थिकारियों को ज जगत सिंग मारतोलय के साथ की गई मार्पीट को लेकर आज पीजेपी कारेकरताओं ने पुलिस मार निदेशक को सौपी अपनी तहरीर में काउंगरिशी नेता हरीज धामी पर हमला करने का आरोफ लगाए हैं माप परतिनि 25 में आज देराइदूर में पुलिस म महानिदेशक घंट इंड़पति से मुलाकाइट करण साथ मुन इचारी में हुगई घटना की पूरी जानकारी देता हुए महानिदेशक थे हरीज करता निर्ग कुछ हो गए हैं वहीं बीजेपी नेता नरेश बंसन ने बताया कि हरिजदामी की खुरूरता के सिकार हुए बीजेपी नेता जगत सिंह मारते उले की हालत बेहत नाजुक बनी हुई है बाजबा निताओं का आरोप है कि पूरे घटनाकरम में पुलिस मुख दस्तक बनी रही ऐसे में बीजेपी नेताओं ने आज पुलिस मारनेदेश अक से मुलाकात करी है और उनको ग्यापन सपा है ताकि हरिजदामी की गिराफतारी हो सकी ऐसे में देखना होगा कि पुलिस मा सेंटर का शिलान्याद करने की गुश्चना होई थी जूंदान से तीन माँ पहले बहराइक मटेरा विधानसमा से विधायक वा कैबने मिंत्री आसर्शा ने ट्रामा सेंटर का सिलान्याद करते हुए इसे जल्ड़ पूरा होने की बात कही थी ग्रामिडों का कहना था कि आप खुद वीडियो में देख सकते हैं कि चार मा में ट्रामा सेंटर बनाने के दावे के बीज तीन मा बीज जाने के बाद भी अभी तक शेहर के मलेविया हास्पिटल में बनने वाले ट्रामा सेंटर की सिर्फ निव ही पड़ पाई है अठारा करोड की लाज़ा से तैयार होने वाले ट्रामा सेंटर के लिए मात्र आठ लाक रुपे अवमुक्त किये गए थे जिसे अभी तक कुछ पिलर ही पड़ पाएं हैं वो भी अभी आदे अदूरे हैं जो समान जहां पड़ा था वहीं पड़ा रहे गया है जो मशीन जहां खड़ी थी वहीं खड़ी है अब आप ऐसे में खुच सोच सकते हैं कि जिले में लोगों को बेहतर चिकिस्टा सुगिदा मोहिया कराने वा उन्हें महानगरों में महेंगे इलाज से मुक्ती दिलाने के लिए पूरे तामजाम से किये गए इस सिला न्यास व क्लाने के लिए लगबंगाट लाग रुमए आयए थे जो कि कारण्यार संसा को दे दिया गया ठाश जितना पैसा आया था उतने का काम करा दिया है ऑस्कार प्रशाथन द्वहारा शासन को पत्र लिखा जा चुका है जैसे भी पैसा आया कार शुरू करा दिया जाएगा पुलिस ने इनके पास से देस्टॉप लैप्टोप सहीद फाइलें और नगदी भी बरामत की है इस पूरे कांड में एक दर्जन यूवतिया भी शामिल थी जिनको पूस्ताच के बाद परिवार के सुपर्ट कर दिया गया है फिलाल पुलिस इंते पूस्ताच कर रही है और पकड़ गए आरोपियों को जेल भेदने के त्यारी कर रही है पुलिस की ग्रफ्त में खड़े नाजिम कासिफ फर्मान हैदर आसिफ सल्मान और फरहान ये सातों नव्यूवक हैं और यही वो शातिय ठागे हैं जो काफी दिनों से मेरट के थाना लिसाड़ी गेट शेतर के आर्टी औफिस के फास फर्जी फाइनस कंपणी चला रहे थे जिनमे ये लोग के नाम पर जोगों को ठगलिया करते थे पुलिस ने राफ यहां चांपेमारी के दोरान इन सातों की गिरफ़तार किया है इनके साथ साथ एक दरजन यूतिया भी गिरफ़तार की गई है जिनक लैप्टॉप, टेस्टॉप, प्रिंटर और 15,000 रुपे की नगदी बरामत की है। पुलिस की माने तो ये गैंक पिछले काफी समय से इस काम को करता रहा है। मेरट में ये पहले भी जगा जगा अपनी कमपनी खोल चुके हैं और इस तरह से ही लोगों को ठक चुके हैं। ये ठीकानों को भी बंद किया जा सके। लेकिन बता दें आपको इससे पहले भी समय समय पर इस तरह की कमपनीया सामने आती रही हैं। ये कोई पहला मामला नहीं है। फिलाल वर्तमाने में भी इस तरह की कमपनीया मेरट में संचालित हैं। लेकिन अब देखना यह ही होगा कि पुलिस के लाख दाव और वादों के बाद क्या इस तरह की कंपनिया बंद की जा सकेंगी। काम ना मिलने से मजदूरों को मायूस होकर घर लोटना पड़ रहा है। 500 की नोट जो बंद हो गई है वो दे रहे हैं दिन बर काम करने के बाद बंद होई नोट हाथ लग रहे हैं। कि रोज काम पर अपना और अपने परिवार का पेट पानने वाले मजदूर की दो वक्त की रोटी का इंतजाम आखिर कैसे हो पाएगा। इसके लिए सरकार क्या कदम उठाती है। मजदूरों का कहना है कि अगर काम पर जाते हैं तो उनको वही पुराने 500 के नोट मिलते हैं। अगर देखा जाए तो जल से जल अगर मजदूरों के समस्याओं का समधान ना किया गया तो उनके घर के चुले जलना मुस्किल हो जाएंगे। जल से राधानी लखनों में खेला जाएगा जूनियर हौकी वोलकप मैच। इस मैच में 16 टीमें शामिल होंगी। लखनों के ध्यान जनी स्टेडियम में खेले जाने वाले इस दस दिवसीय मैच में 16 टीमें शामिल होंगी। इस कारिकरम का शुभारम राजपाल राम नईक करेंगे। उत्रप्रदेश की राधानी लखनों में हो रहे इस अंतराश्टिय स्टर के मैच में 16 टीमें शामिल होंगी। जिससे उत्रप्रदेश के स्पोर्ट्स को बढ़ावा मिलेगा। झाल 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 झाल